और इस वक्त हमारे साथ खुद जुड़ रहे हैं नरपत सिंह राजवी, जो बीजेपी उम्मीदवार हैं चित्तौड़गढ़ से। राजवी जी, बहुत शुक्रिया NDTV India से बात करने के लिए। नाराजगी दूर हो गई है, चित्तौड़गढ़ के लिए आप तैयार हैं?
चित्तौड़गढ़ के लिए तैयार हूँ। नाराज़गी का मैंने तो कहीं ना तो विरोध किया ना किसी से बात हुई। अब चित्तौड़गढ़ से यहाँ भेजा तब भी पार्टी ने भेजा, यहाँ से वापस चित्तौड़ से लड़ने का कहा पार्टी ने, तो वहाँ से लड़ेंगे। जितने भी कार्यकर्ता गए हैं सबको आगे करके और किया है। कहाँ विरोध था? कहीं विरोध नहीं था।
लेकिन राजवी जी, अब पहली लिस्ट में विद्याधर नगर में आपका नाम नहीं आया, आपका टिकट कट गया, तो तब नाराजगी थी, गुस्सा था या फिर मायूस हुए थे आप उस खबर के बाद?
क्षमा क्षमा चाहता हूँ, बुरा लगना और विरोध प्रकट करना उसमें अंतर है।
जी।
बुरा लगना है वो भावना है। पाँच साल काम करता है वो कार्यकर्ता, तो उसको जैसे अब चंद्रभान आक्या की वहाँ से टिकट काटी है तो सिटिंग एमएलए की टिकट कटती है तो भावना तो ठे, की ठेस पहुँचती है, लेकिन आदर उसका करते हैं। पार्टी का जो भी निर्णय है वो सभी मानते हैं। जहाँ जहाँ विरोध है वहाँ पे तो काले झंडे और ये त्याग पत्र वगैरह सब देते हैं। इस तरह का काम कहाँ हुआ है? मेरे मैं महामंत्री रहा हूँ यहाँ पे बीजेपी का प्रदेश का, और तेरह चौदह साल मैं महामंत्री रहने के बाद इस तरह की गतिविधि का मैं साथ दूंगा ये तो संभव ही नहीं है, सोच भी नहीं सकता।
आप विद्याधर नगर सीट को अच्छी तरह से समझते हैं, वहां पर जो एक तरह से दिया कुमारी जी के लिए वहां पर क्या चुनौतियां होने वाली हैं, आपसे कुछ वो एडवाइस ले रही हैं, कुछ सुझाव ले रही हैं वहां पर?
थोड़ा नहीं, अभी तक एक बार बात हुई थी टेलीफोन पर। एडवाइस तो जितने भी वर्क करने वाले वर्कर्स हैं वो फील्ड में अपने आप काम कर रहे हैं, तो एडवाइस तो यही है कि उन सबको टटोलो, सबको साथ लेके चलो, और वो चल रही हैं।
जी, तो आप कह रहे हैं कि वो सबको सा, साथ लेकर चल रही है, लेकिन अगर आप रीच आउट करती हैं आपके आपको कि वो आप उस सीट के लिए थोड़ी मदद करें, क्योंकि वो आपकी वो सिटिंग सीट है, आप वहां से एमएलए हैं, तो आप मदद करेंगे उनकी?
इसमें विरोध कहाँ हुआ? सारा के सारा साथ चल रही हैं सबका, बिल्कुल पूरी बिल्कुल मदद करेंगे, मदद कर भी रहा हूँ। अभी तो मैं दो तीन दिन से, चार दिन से इस पे माननीय भैरव सिंह जी शेखावत साहब का सौवां जन्मदिवस है, मैं उस कार्यक्रम में लगा हूँ।
जी।
लेकिन यहाँ पे बेसिक इधर तो दिन में तीन बार निकलना होता है, तीन बार जाना होता है, सबको साथ लगाया है। तो स्पेकुलेशन पे विरोध दिखाना वो थोड़ा अच्छा नहीं लगा।
जी बिल्कुल जी। आ, ये बताइए कि आ, पार्टी ने अपनी पहली लिस्ट में सात सांसदों को टिकट दिया है आ, विधानसभा के लिए। आ, आप आ, पार्टी के स्थानीय वरिष्ठ नेता हैं, इसके पीछे क्या लॉजिक रहा है पार्टी का कि सांसदों को अब विधानसभा के मैदान में उतारने का?
आरंभ में जब मध्य प्रदेश पे के संबंध में और दूसरे राज्यों के लिए जब निर्णय लिया था तो शायद ये था कि जहां पार्टी वीक है, जहां नहीं जीती है, ये पिछले 2008 में रिकॉन्स्टिट्यूशन होने के बाद वहां पर वरिष्ठ लोगों को उतारेंगे। अब वो उसके अलावा भी निर्णय पार्टी लेती है तो पार्टी के इंटरेस्ट को सोच के ही लिया होगा, बाकी तो कुछ समझ में नहीं आता। लेकिन स्टडी किया होगा इसको, एक एक सीट में कौन से बूथ, बूथ पर कितना वोट है सबके पास सामने है, तो निर्णय जो पार्टी लेती है वो सोच के लेती है और अच्छा लेती है।
जी, चित्तौड़गढ़ में आपकी पहली प्राथमिकता क्या होने वाली है?
अब पंद्रह साल बाद वापस इसी हिसाब से जा रहा हूँ। पहले तो वहाँ पे पीने का पानी और रोड्स की प्राथमिकता रही है। कोशिश करूँगा इरिगेशन और आज की जो समस्या है उसके बारे में वहाँ पे अध्ययन करके और उनका सॉल्व करने की कोशिश करूँ। उसी तरह से कोशिश करूँगा जैसे मैंने विद्याधर नगर में पीने का पानी की प्रॉब्लम रही है तो मैं 2008 में चुना गया दिसंबर में और 2009 से ही मैं इसमें लग गया था और उसका लाभ मिला है।
जी जी, बहुत शुक्रिया NDTV India से बात करने के लिए। हम बात करते हैं नरपत सिंह राजवी जो बीजेपी उम्मीदवार हैं चित्तौड़गढ़ से। उन्होंने कहा कि विरोध हालांकि उन्होंने नहीं किया, लेकिन दुख और मायूसी ज़रूर हुई थी जब पहली लिस्ट में उनकी जो सिटिंग सीट है उससे वहां पर उन्हें टिकट नहीं मिला था।